जय हिंद साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने ही channel N I S online hub में। तो दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं Bihar shikshak niyojan से जुड़ी जो भी लेटेस्ट अपडेट आ रही है आज के डेट में, इस वीडियो में बात करेंगे। और साथ में दोस्तों यहाँ पर एसटीटी अभ्यर्थियों के लिए भी लेटेस्ट अपडेट है, तो वीडियो को अंत तक देखिए, बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों, जैसा कि कल जो सुनवाई थी वो टल गई है और अगली तारीख जो मिली है वो तीन तारीख को मिली है, यानी शिक्षक बहाली पर जारी रहेगी अभी रोक। अगली सुनवाई तीन को है, जिसमें सवा लाख शिक्षकों को फिलहाल जो नियुक्ति पर रोक लगाई है। हाईकोर्ट ने सरकार को जो है स्थिति स्पष्ट करने का आदेश दिया है, यहाँ पर देख सकते हैं। और बहुत सारे अपडेट है जो कि इस वीडियो में बात करेंगे। मांग, दिव्यांग उम्मीदवारों को आवेदन का मिले मौका हाईकोर्ट से, यहाँ पर देख सकते हैं क्या कुछ है सारा इस वीडियो के माध्यम से आपको बताने जा रहे हैं। यानी बहाली पर फिलहाल जो है पेच बरकरार है, जिसकी सुनवाई जो है गुरुवार को होगी, यानी तीन जून को होगी। और शिक्षक नियुक्ति को लेकर सुनवाई अब तीन जून को होने वाली है। तो क्या कुछ बहस हुआ है साथ में दोस्तों, आपको तीन तारीख को कुछ ना कुछ डिसीजन निकल के आएगा, क्योंकि उस दिन जो है तीन तारीख को जो है बृहस्पतिवार को जो सुनवाई होगी, जज ने कहा है कि तीन जून को जो है पूरे दिन बहस बहाली पर होगी। तो एक दोस्तों यहाँ पर सकारात्मक खबर है, लेकिन इसे सकारात्मक तभी दोस्तों कह सकते हैं जब कि इसकी फैसला आएगी। उम्मीद है दोस्तों कि तीन तारीख को आ जाना चाहिए। और यहाँ पर पप्पू सर का भी यहाँ पर एक ट्वीट आया था और कि सीटेट एक्ट को लेकर भी जो है तीन तारीख को है, जिसमें खुद जो है दोनों केस में एजी साहब मौजूद रहेंगे। तो दोस्तों एक बड़ी अपडेट निकल के आ रही है, तमाम जो है अपडेट आ रही है आपके सामने, या आप देख सकते हैं। ये जो है कल ही मैंने आपको दिखाया था कि पटना हाईकोर्ट में जो है तीन तारीख को यानी तीन जून को जो है वो विस्तृत सुनवाई होगी, यानी उस दिन जो है कुछ ना कुछ डिसीजन आपका आएगा ही बहाली को लेकर। और दोस्तों आपको पता है कि बिहार में सबसे ज़्यादा शिक्षकों के पद जो है खाली है, यानी शिक्षकों की कमी में बिहार टॉप पर है। आप देख सकते हैं सबसे अगर ग्राफ देखा जाए सबसे पहले जो है बिहार है, उसके बाद उत्तर प्रदेश आता है, उसके बाद झारखंड आता है, इस तरह का है, आप देख पा रहे होंगे। बिहार में युवा बेहाल है और 1.2 lakh teacher primary plus high school आवेदन जो शुरू हुआ था 2019 में हुआ था। अगर इसकी स्टेटस की बात करें तो अभी भी पूरा नहीं हुआ है। वैकेंसी बत्तीस सतहत्तर टीचर, जिसमें इंजीनियरिंग पॉलिटेक्निक कॉलेज का आवेदन सितंबर 2020 में स्टेटस भी इसका पूरा नहीं हुआ है। वैकेंसी है असिस्टेंट प्रोफेसर आवेदन शुरू हुआ था सितंबर 2020 में, इसका भी जो है पूरा नहीं हुआ है। और नियोजन पर चार बार ब्रेक लगा है, जिसके कारण जो है ये बहाली जो है अटकती हुई जा रही है। और यहाँ पर तो यहाँ पर दोस्तों देख पा रहे होंगे Twitter हैशटैग है, यहाँ पर देख लीजिए Twitter महासंग्राम इतिहास दोहराया जाना है, जून दो, मतलब दो जून को टाइम ग्यारह ए एम हैशटैग रहेगा। ये देख सकते हैं, ये हैशटैग है यहाँ पर जो आपको दो तारीख को यूज करना है Twitter कैंपेन में। एस टी टी रिजल्ट और नियुक्ति को लेकर एस टी टी अभ्यर्थी नियुक्ति के लिए चलाएंगे Twitter अभियान। तो दोस्तों Twitter अभियान से आप ज़रूरी जुड़िए। तो सारी अपडेट को एक एक करके देखने वाले हैं, तो चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और ऐसे ही टीचर भर्ती अपडेट के लिए आप चैनल पर बने रहें। दोस्तों सबसे पहले इस न्यूज़ को पढ़ते हैं। लिखा, शिक्षक बहाली पर जारी रहेगी रोक, यानी अगली सुनवाई जो है तीन तारीख को है। सवा लाख माध्यमिक व प्राथमिक शिक्षकों की बहाली पर रोक फिलहाल जारी रहेगी। इस रोक को हटाने के लिए राज्य सरकार के अनुरोध पर पटना हाईकोर्ट में सोमवार को सुनवाई हुई। कोर्ट ने रोस्टर पर सरकार को स्थिति स्पष्ट करने का निर्देश दिया। इस मामले में अगली सुनवाई गुरुवार को होगी। सोमवार को मुख्य न्यायाधीश न्यायमूर्ति संजय करोल एवं न्यायमूर्ति एस कुमार की खंडपीठ में खंडपीठ ने मामले पर सुनवाई की। पिछले सुनवाई के दौरान राज्य सरकार के महाअधिवक्ता ललित किशोर ने कोर्ट को बताया कि सरकार ने दिव्यांग को कानून के तहत चार चार फीसदी आरक्षण देने के संबंध में प्रावधानों का अनुपालन किया है और सारी चयन प्रक्रिया आरक्षण नियमों का पालन करते हुए की जा रही है। हाईकोर्ट से बहाली पर रोक लगाए जाने के कारण अंतिम चयन सूची जारी नहीं की जा सकी है। उन्होंने कहा है कि या तो रिट याचिका के अंतिम परिणाम के अनुसार राज्य सरकार को नियुक्ति को अंतिम रूप देने की अनुमति दी जाए या वैकल्पिक तौर पर सवा लाख पदों की चार प्रतिशत सीट दिव्यांग के लिए सुरक्षित रखने की अनुमति दी जाए। रिट याचिका के निष्पादन होने के बाद इन इन पदों पर दिव्यांग उम्मीदवार की बहाली की जाएगी। इस बीच शेष अभ्यर्थियों की नियुक्ति अनुमति दी जाए। दोस्तों अगला अपडेट है यहाँ पर, मांग है कि दिव्यांग उम्मीदवार को आवेदन का मिले मौका। हाईकोर्ट, ये भी पटना से ही आ रही है, आज का लेटेस्ट अपडेट है। सवा लाख माध्यमिक प्राथमिक शिक्षकों की बहाली पर रोक मामले में हाईकोर्ट में सुनवाई के दौरान फेडरेशन ऑफ ब्लाइंड एसोसिएशन यानी और की ओर से कोर्ट के वरीय अधिवक्ता एस के रुंगटा ने कोर्ट को बताया कि पहले दिव्यांग के लिए सीटों के बारे में अधिसूचना जारी किया किया जाना चाहिए। साथ ही जो दिव्यांग उम्मीदवार शिक्षक बहाली साथ ही जो दिव्यांग उम्मीदवार शिक्षक बहाली के लिए आवेदन नहीं कर सके हैं, उन्हें नए सिरे से आवेदन करने का मौका दिया जाना चाहिए। ये दिव्यांग का मांग है। आगे कहना है, आगे आगे कहना है कि आगे कहना है उसके बाद बहाली प्रक्रिया हालाँकि महाअधिवक्ता ने इसका विरोध किया किया, लेकिन राज्य सरकार की ओर से कोर्ट में पेश रोस्टर पर आवेदन के आवेदक के वकील ने विरोध करते हुए कहा कि एक और राज्य सरकार दिव्यांग को चार प्रतिशत आरक्षण देने की बात कर रही है और दूसरी तरफ़ दूसरी तरफ़ सरकार की ओर से रोस्टर रोस्टर ओर से तैयार रोस्टर कुछ अलग ही बयां कर रहा है। कोर्ट ने सरकार को स्थिति स्पष्ट करने का निर्देश देते हुए अगली सुनवाई जो है गुरुवार को आदेश दिया है और ये बहाली जो है फ़िलहाल अभी पेच बरकरार है। तीन तारीख को इसकी सुनवाई है। नियुक्ति को लेकर सुनवाई अब तीन तारीख को। करीबन एक लाख पच्चीस हज़ार माध्यमिक और प्राथमिक शिक्षकों की नियुक्ति पर लगी पटना हाई कोर्ट की रोक को हटाने के लिए दायर रिट याचिका पर सुनवाई अगली गुरुवार के लिए टल गई है। मुख्य न्यायाधीश न्यायमूर्ति संजय करोल न्याय और न्यायमूर्ति एस कुमार की खंडपीठ के समक्ष सोमवार को सुनवाई। पिछले सोमवार में राज्य सरकार के महाअधिवक्ता ललित किशोर ने खंडपीठ को खंडपीठ को बताया कि राज्य सरकार ने दिव्यांग को चार फ़ीसदी आरक्षण देने के संबंध में प्रावधान का अनुपालन कर कर दिया है। इसी प्रकार सारी चयन प्रक्रिया की गई है। तकरीबन 1.2 लाख खाली जगहों में चार फ़ीसदी आरक्षण दिए हैं। स्टे ऑर्डर की वजह से अंतिम चयन लिस्ट अधिसूचना जारी नहीं किया जा सकता है, नहीं की जा सकी। अधि आगे का नाम महाअधिवक्ता ने कोर्ट के समक्ष कहा है कि जो रिट याचिका के अंतिम परिणाम के फ़िलहाल फ़िलहाल के अनुसार राज्य सरकार को नियुक्ति के लिए अंतिम चरण अनुमति दी जाए। जो दोस्तों मैंने अभी पढ़ाया वही यहाँ पर दिया गया है। और अब यहाँ पर आगे देख लीजिए, ये जो है पूरी तीन तारीख को जो है इसमें पूरी बहस होनी है। जो जो भी आप लोग का समक्ष लेटेस्ट अपडेट आएगी आप लोग को दिया जाएगा। और जो है बिहार एसटीटी को को लेकर, नियुक्ति को लेकर जो है दो मई को जो है Twitter अभियान है। एसटीटी अभ्यर्थी नियुक्ति के लिए चलाएँगे Twitter अभियान। प्रदेश के एसटीटी उत्तीर्ण अभ्यर्थी सैंतीस हज़ार माध्यमिक, उच्च माध्यमिक शिक्षकों की भर्ती प्रक्रिया को लेकर आगामी दो जून को राज्य व्यापारी Twitter कैंपेन अभियान चलाएँगे। उक्त बातें बिहार बहाली मोर्चा के प्रदेश संयोजक सोनी कुमार सोनी ने सोमवार को कही। उन्होंने कहा कि सैंतीस हज़ार शिक्षकों की नियुक्ति को लेकर एस टी दो हज़ार उन्नीस परीक्षा का आयोजन हो चुका है, लेकिन भर्ती प्रक्रिया शुरू नहीं हुई है। सरकार परीक्षा लेकर रिजल्ट देना एवं बहाली पूर्ण करना भूल जाती है। माध्यमिक विद्यालय में सभी मुख्य विषय में विषयवार शिक्षकों का व्यापक अभाव है। सरकार द्वारा विगत पाँच छः वर्षों से अस्थायी शिक्षकों की नियुक्ति हाई स्कूल में नहीं हुई है। कोरोना काल में सड़क पर आंदोलन करना संभव नहीं है। इस कारण अभ्यर्थी सोशल मीडिया, Twitter के जरिए अपनी मांगों को सरकार तक पहुंचाएंगे। उन्होंने कहा कि बिहार में देश में सबसे अधिक शिक्षकों के पद रिक्त हैं, लेकिन सरकार द्वारा इस प्रक्रिया को लगातार उदासीनता बरती जा रही है, जिसको लेकर इन दिनों शिक्षक अभ्यर्थी लगातार सोशल मीडिया पर अपनी आवाज़ उठा रहे हैं। तो दोस्तों ये Twitter कैंपेन है जो कि आपको जो है ये हैशटैग आपको यूज करना है। कब करना है? दो तारीख सुबह के ग्यारह बजे से, यानी दो जून को आपको ये हैशटैग यूज करना है। तो ये Twitter कैंपेन रहा दोस्तों। आपको वीडियो कैसी लगी, ऐसे अपडेट के लिए इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और तीन तारीख को दोस्तों आपकी फैसला आने वाली है, जिसमें हम लोग जो अपडेट आएगा आपके साथ साझा किया जाएगा। फिलहाल के लिए इतना ही अपडेट, और इस चैनल पर लेटेस्ट अपडेट के लिए अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन है उसे प्रेस करके और नोटिफिकेशन को प्रेस कर दीजिएगा, ताकि दोस्तों आपको कोई भी टीचर भर्ती से अपडेट आए तो सबसे पहले आपको मिल पाए और उसका आप लाभ उठा पाए।